Hello friends, welcome back to my YouTube channel Vaishnavi free education classes. हम्म, चलिए क्लास में आ जाइए और बता दीजिए जल्दी से कि आवाज वगैरह एकदम परफेक्ट है ना? क्लास स्टार्ट की जाए, बताइए। रेडी हैं सभी? आवाज वगैरह बिल्कुल प्रॉपर है ना? बताइए जल्दी से। हम्म, यस मैम, क्लियर है। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं अपनी धमाकेदार क्लास को, ठीक है। क्लास करने से पहले आपको बता दें, जितने भी क्वेश्चंस आ रहे हैं आपके सामने सारे क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, ये आपको दिमाग में रखना है। प्लस 20 मार्च से आप सभी को मालूम होना चाहिए, 20 मार्च से शाम को 7 बजे, रात में 8 बजे, ये दोनों टाइम आपकी क्लास स्टार्ट होने वाली है, तो आपको दोनों टाइम ही जुड़ना है रात में 8 बजे, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपके स्क्रीन पर है। पूछा गया है किस प्रभाववादी चित्रकार के चित्रों को विज्ञापन में प्रयुक्त किया गया था, बताइए। क्या मैम आप लाइव हो? बिल्कुल बिल्कुल लाइव हैं, ठीक है, आ जाओ। किस प्रभाववादी चित्रकार के चित्रों को विज्ञापन में प्रयुक्त किया गया था, ये पूछा है। पॉल सेजा, अगस्त रेनवार, तुलुज लॉत्रेक या फिर एडगर देगा। बताइए क्या होगा राइट आंसर फर्स्ट का? बहुत अच्छा, हम्म, आंसर आ चुका है आपका, राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, ये है तुलुज लॉत्रेक, ठीक है। क्या होगा right answer? Option C correct हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दिया है मोने के किस चित्र के आधार पर प्रभाववाद का नाम पड़ा है? घास का ढेर, रुआ का गिरजाघर, सूर्योदय का प्रभाव या फिर चिनार वृक्ष। बताइए सेकंड का राइट आंसर क्या होने वाला है? फटाफट से करेंगे सभी लोग एक साथ आंसर। हम्म, बिल्कुल दूसरे का भी आंसर आ गया है, शाबाश, बिल्कुल सही है, आंसर हो जाएगा सूर्योदय का प्रभाव, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। दिया है प्रभाववाद का जनक कलाकार कौन है? रेनवार है, देगा है, सेजा है, क्लॉड मोने है। बताएंगे आप लोग ट्वेंटी सॉरी थर्ड, थर्ड का। शाबाश, हाँ आप भी आ गए, वेरी गुड, बहुत अच्छा किया। चलिए आ जाइए, आंसर करेंगे थर्ड का। बिल्कुल आंसर आ गया है क्लॉड मोने, आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। दिया है सनराइज इंप्रेशंस का चित्रकार कौन था? क्लोद मोने, एडवर्ड मोने या पाल गॉगा? बताइए, विंसेंट वॉन गॉग। फोर्थ का राइट आंसर क्या होने वाला है ये आपको बताना है, बताइए जल्दी से।
फोर्थ का ए आ रहा है, बहुत अच्छा आंसर है, क्लोद मोने आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट पे आते हैं। दिया है पेंटर ऑफ सीरीज किसे कहते हैं? मोने, माने, देगा, रेनवार। बताइए पाँचवें नंबर पे आपका राइट आंसर क्या होने वाला है, ये आपको बताना है। शाबाश, देखते ही आंसर आ रहा है, वेरी गुड, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, मोने आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है रुआ का गिरजाघर नामक चित्र बनाने वाले कौन हैं? बताइए रुआ का गिरजा गिरजाघर, बताइए क्या होगा? क्लोद मोने, पूर्वे, सेजा, सोरा। छठवें पे आएँगे आप लोग, आंसर करेंगे। तो छठवें का भी राइट आंसर आ गया है आपका, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, क्लोद मोने आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। दिया है प्रभाववाद के मुख्य चित्रकार कौन है? बताइए। सोरा है, मोने है, सेजा है, सिन्याक है, बताइए। सातवें नंबर पे क्या होगा राइट आंसर? बहुत अच्छा आंसर कर रहे हैं आप लोग, सच में बिल्कुल दिल खुश करने वाली रिप्लाई आ रही है, वेरी गुड, बिल्कुल सही है, शाबाश। ऑप्शन बी बता रहे हैं, बिल्कुल सही है, मोने आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे दिया है क्लोद मोने किस कला आंदोलन के चित्रकार थे? प्रभाववाद, उत्तर प्रभाववाद, घनवाद, प्रतीकवाद। बताइए क्लोद मोने की बात हो रही है आठवें नंबर पे, क्या होगा राइट आंसर आठवें का? ऑप्शन, शाबाश, बिल्कुल सही दिया है ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, प्रभाववाद आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट पर। दिया है घास का ढेर चित्र मालिका चित्रित करने वाले कलाकार का नाम बताना है आपको, बताइए। सभी लोग करेंगे एक साथ नौ नंबर पे, बिल्कुल वेरी गुड, आंसर आ चुका है आपका, राइट आंसर है मोने करेक्ट है, बिल्कुल ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट पर। दिया है वाटर लिली नामक पेंटिंग है ये श्रृंखला, ये किसके द्वारा बनाई जाती है? बताइए। करेंगे सभी लोग दसवें नंबर पे फटाफट से, हम्म सभी लोग बताएँगे। तो क्या कर रहे हैं आप लोग, दसवें का सी बता रहे हैं, बिल्कुल सही है, मोने आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अच्छा बताओ जल्दी से, टेम्स नदी के दृश्य चित्र किसने बनाए हैं, किसी को मालूम है? क्वेश्चन हम पूछ लें आपसे आज। टेम्स नदी के दृश्य चित्र किसने बनाए हैं, फटाफट से आप लोग बताएँगे एक साथ। हाँ, मोने ने बनाए हैं, वेरी गुड, बहुत अच्छा, मोने ने ही बनाया है। ठीक है, और प्रभाववाद के मुख्य चित्रकार भी कौन है? यही हो जाएगा मोने। ठीक है, और पेंटर ऑफ सीरीज किसको कहते हैं? मोने को ही बोलते हैं। ठीक है, घास का ढेर किसने बनाया? मोने ने बनाया है। ठीक है, और कुमुदनी के फूल चित्र किसने बनाया है? ये भी इन्हीं ने बनाया है, याद रखना है। ठीक है, और इसकी बिक्री भी होती है दो दशमलव सात करोड़ के लगभग होती है। ठीक है, आगे ग्यारहवें का बताइए, मॉन्ट सेंट विक्टोरे, बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर इलेवेंथ का। सभी लोग एक साथ करेंगे। पूछा है मॉन्ट सेंट विक्टोरे शीर्षक से तेल चित्रों की एक श्रृंखला तैयार की है, वो किसने की है? ग्यारहवें नंबर पे बताएंगे आप लोग। एक सेकेंड, ये क्वेश्चन पूरा नहीं है इसमें, हाँ ये है। अब बताइए क्या होगा राइट आंसर ग्यारहवें का, बताइए फटाफट से क्या होने वाला है। हाँ, मॉन्ट सेंट विक्टोरे बोला है, क्या होगा राइट आंसर आप लोगों से यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो आप लोग आंसर कर रहे हैं और एकदम परफेक्ट कर रहे हैं, वेरी गुड, शाबाश। ओके चलिए आ जाओ, चलिए ठीक है, आंसर की बात करते हैं, बिल्कुल सही है, एडवर्ड मुंख आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए सभी का बिल्कुल सही आ रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो दिया है जापानी कलाकार है होकुशाई, प्रसिद्ध है किसके लिए? मूर्तिकला के लिए, टेराकोटा के लिए, उकियो ए या फिर कास्टिंग के लिए। बारहवें नंबर पे आएंगे आप लोग, जापानी कलाकार होकुशाई की बात हो रही है, ये आपको बताना है, बताइए। हाँ, तो बारहवें का राइट आंसर आ रहा है आप लोगों का, क्या होगा? सी, बिल्कुल सही है, उकियो ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा एक क्वेश्चन बताइए जल्दी से, जॉर्ज मूर का व्यक्ति चित्र किसने बनाया था? मालूम है किसी को? जॉर्ज मूर का व्यक्ति चित्र किसने बनाया था? जॉर्ज मूर का व्यक्ति चित्र किसने बनाया था, ये आपसे पूछा जा रहा है। माने, वेरी गुड, किसने बनाया था? माने ने बनाया था। ठीक है, अच्छा बताओ फोलिए बर्जेर का मदिरा गृह ये किसका चित्र है? तेल चित्र है, बताइए। फोलिए बर्जेर का मदिरा गृह ये चित्र किसने बनाया है? तो याद रखना है, यही आपका करेक्ट हो जाएगा, माने ने ही इसको बनाया है। ठीक है, याद रखेंगे आप लोग। चलें आगे, चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो दिया है विंसेंट वॉन गॉग किससे संबंधित हैं, बताइए कौन से बात से? अनुज जी हमने आपका कमेंट देख लिया है। ठीक है, आगे चलिए, आंसर पे फोकस करिए, ठीक है, किसी के पर्सनल लाइफ पर नहीं। बताइए इसका क्या होगा? विंसेंट वॉन गॉग संबंधित है किससे? थर्टीन पे आएंगे आप लोग, जहां तक पर्सनल होना चाहिए वहां तक हम हो जाते हैं। ठीक है, इसके आगे कुछ नहीं। आगे बताइए थर्टीन का क्या होगा? बिल्कुल, तो क्या है राइट आंसर? ऑप्शन ए, ये है उत्तर प्रभाववाद या कह दीजिए संस्कारवाद। ठीक है, चलते हैं आगे। नेक्स्ट है किस लैंडस्केप चित्रकार ने प्रभाववादियों को प्रेरणा दी थी? टर्नर, कांस्टेबल, मिले, गोया। क्या होगा? चौदहवें पे आएंगे आप लोग।
बताइए, प्रभाववादियों को प्रेरणा दी थी किस लैंडेप, किस लैंडस्केप चित्रकार ने? तो क्या है राइट आंसर? बिल्कुल आ गया है ऑप्शन ए, टर्नर। ठीक है, वेरी गुड। आगे नेक्स्ट पे आते हैं। दिया है लिथोग्राफ पोस्टर के लिए प्रसिद्ध कौन है? पिकासो, जेम्स कैमरून, तुलुज लॉत्रेक या फिर बताइए रोबिया। क्या होगा 15 का? तो क्या होगा आपका right answer? Option C Toulouse हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। दिया है रियरिंग हॉर्स चित्र किसने, अरे रियरिंग हॉर्स चित्र किसने बनाया है, ये आपसे पूछा जा रहा है। और देखिए ये जितने भी क्वेश्चंस है ना, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये आपको दिमाग में रखना है। बताइए रियरिंग हॉर्स चित्र किसने बनाया है? 16 पे आ रहा है आंसर एडगर देगा, बिल्कुल सही दिया है आप, आपने, ऑप्शन सी ही हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, तो जल्दी से बताना है the artist room in early, इसके आर्टिस्ट कौन है, ये आपसे पूछा जा रहा है। 17 पे आइए, बताइए क्या होगा राइट आंसर 17 का? बताएंगे आप लोग एक साथ। और सारे क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, ये भी दिमाग में रखते हुए पढ़ना है। ठीक है, चलिए, हाँ, तो क्या राइट आंसर आ रहा है आपका? अट्ठारहवें, सत्रहवें पे आइए, सत्रहवें पे पढ़ने पर फोकस करिए, फटाफट से बताइए सत्रहवें का क्या होगा राइट आंसर। हाँ बिल्कुल सही है, तो आंसर हो जाएगा वॉन गॉग आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो अच्छा, इधर पे हमें क्वेश्चन बताइए, वॉन गॉग का पूरा नाम क्या है? पता है किसी को वॉन गॉग का पूरा नाम क्या है? छाप दो जल्दी से। और साथ में आपको बताना है डॉक्टर गैचेट, डॉक्टर गैचेट का चित्र ये किसने चित्रित किया है, ये भी साथ में आपको बताना है इस क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, हम्म, वॉन गॉग का पूरा नाम क्या है? Vincent van Gogh, very good. उत्तर प्रभाववाद के कलाकार हैं, शाबाश। किसने बताया? आलोक आलोक कुमार ने, वेरी गुड, शाबाश। हाँ सभी के आ गए, Vincent van Gogh, Vincent van Gogh, very good. हाँ, और ये जो चित्र बनाया है ना, इन्हीं ने बनाया है, डॉक्टर गैचेट का चित्र। ठीक है, याद रखना है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट पर। तो अच्छा बताओ, पोटैटो ईटर्स नामक जो बहुत फेमस चित्र है वो किसने बनाया है? देखिए याद रखना, पोटैटो ईटर्स पूछ ले या फिर डॉक्टर गैचेट का चित्र पूछ ले, तेल चित्र है। ठीक है, ये किसने बनाया है? या कह दे आलू भक्षी, हिंदी में भी दे देता है, द पोटैटो ईटर्स को हिंदी में दे देता है आलू भक्षी, तो भी आपको याद रखना है। या कह दे तारों भरी रात, ये चित्र किसने बनाया है, तो भी यही हो जाएगा। द नाइट कैफे, ये किसने बनाया है, तो भी आपको वॉन गॉग याद रखना है। ठीक है, लास्ट फॉर लाइफ, जब तब भी आपको इन्हीं को याद रखना है। सूर्यमुखी का चित्र पूछ ले तब भी आपको वॉन गॉग याद रखना है। ठीक है, आपको रटवा देंगे ऐसे ही बार बार याद करवा के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। दिया है डांस एट ला मुला डेला गालेत, बताइए ये चित्र किसका है? अठारहवें पे बताएंगे आप लोग आंसर इसका क्या होगा।
सभी लोग बताएंगे, सभी लोग एक साथ। हाँ चलिए आंसर की बात करते हैं और आंसर आ रहा है आपका रेनवार, बिल्कुल सही दिया है। किसने दिया है? आलोक कुमार, वेरी गुड, बहुत अच्छा। ऑप्शन डी ये अगस्त रेनवार की आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इन्हीं ने डायना का स्नान जो है ना बार बार चित्रित किया है, याद रखना है, बहुत पूछा जाता है किसका चित्र, डायना का स्नान, ठीक है। और दे देगा स्नान मग्ना युवतियां दे देगा, क्या स्नान मग्ना युवतियां दे देगा तो भी आपको रेनवार लगाना है, या फिर दे देगा ग्रिफोन वाली स्नान मग्ना युवती तो भी आपको रेनवार ही लगाना है। दे देगा न्यूड किसने बनाया है तो भी आपका आंसर यही हो जाएगा, ठीक है। बहुत पूछे जाते हैं ये वाले जो हमने बोले हैं अभी दो तीन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पर। दिया है कौन यूरोपीय कला का प्रभाववादी कलाकार है, बताइए। मोने, कॉन्स्टेबल, टीशिया, पिसारो, बताइए। हाँ शाबाश, बहुत अच्छा। जितने बोलते जा रहे हैं सब सुनते जाओ, ठीक है। बीस तारीख से जो क्लास होगी ना उसमें हम ऐसे ही क्वेश्चंस बताएंगे, क्वेश्चन बताएंगे, उसके जितने भी मोस्ट मोस्ट होंगे वो सब बता देंगे। नाइनटीन पे आइए पहले आप लोग। यूरोपीय कला का प्रभाववादी कलाकार आपसे पूछा गया है, क्या है राइट आंसर इसका? उन्नीस का ए दे रहे हैं, मोने आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इन्हीं ने क्या बनाया है? पेंटर ऑफ सीरीज, मतलब इन्हीं को कहते हैं पेंटर ऑफ सीरीज बोलते हैं। और ये कौन से कलाकार हैं? प्रभाववाद के हैं। और इन्होंने वाटर लिली बनाया है, या फिर कह दीजिए कुमुदनी के फूल बनाया है, घास के ढेर बनाया है, ठीक है, और टेम्स नदी के दृश्य चित्र बनाए हैं, ठीक है, याद रखना है। चलो आगे नेक्स्ट पर आते हैं, कौन प्रसिद्ध महिला प्रभाववादी कलाकार है, बताइए जल्दी से। बीस नंबर पे क्या होगा राइट आंसर, बताइए। बीस का बी दे रहे हैं, शाबाश, बिल्कुल सही है। क्या है? मैरी कैसेट आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। दिया है दबात चित्र किसने चित्रित किया है, बताएंगे आप लोग ट्वेंटी वन पे, फटाफट से बताइए। ये जो चित्र है ये किसने बनाया है, द बाथ, फटाफट से करेंगे आप लोग। हाँ तो क्या होगा इसका राइट आंसर? इक्कीस का बी, बिल्कुल सही दिया है पाल सेजा, बिल्कुल करेक्ट आंसर दे रहे हैं। और देखिए एक चीज याद रखिएगा, जो पाल सेजा है ना, इन्होंने भी स्नानमग्न युवती के चित्र बनाए हैं, ठीक है। और इनको किसका पिता कहते हैं पता है किसी को? आधुनिक कला का पिता भी इनको कहते हैं। किसको? पाल सेजा को क्या कहते हैं? आधुनिक कला का पिता भी बोलते हैं। और ये उत्तर प्रभाववादियों में इनकी गिनती होती है, ठीक है। और एक क्वेश्चन खूब पूछा जाता है कि आधुनिक ओलंपिया या फिर इंग्लिश में दे दे मॉडर्न ओलंपिया, ये चित्र किसका है? तो भी आपको याद रखना है सेजा का है, ठीक है। चले आगे, तो दो तीन चीजें आपको याद रखनी है। आधुनिक ओलंपिक, सॉरी आधुनिक ओलंपिया बोल दे तो भी आपको याद रखना है। आधुनिक कला का पिता किसको कहते हैं? इसी को कहते हैं। स्नान मग्न युवतियों के चित्र किसने बनाए हैं? इन्हीं ने। ताश के खिलाड़ी इन्हीं ने बनाया है, ठीक है, याद रखना है। आगे नेक्स्ट है, भारतीय कलाकारों में किस प्रभाववाद का प्रभाव है? बताइए। रवि वर्मा, राम किंकर, रणवीर सिंह, सभी लोग बताएंगे 22 नंबर पे। भारतीय कलाकारों में किस पर प्रभाववाद का प्रभाव मिलता है? 22 नंबर पे आएंगे आप लोग, आंसर करेंगे। हाँ, तो क्या है आपका राइट आंसर? रणवीर सिंह बिष्ट आपका करेक्ट आंसर है, बिल्कुल सही दिया है। आगे बढ़ते हैं। दिया है ऑप्टिकल मिक्सचर चित्र, सॉरी ऑप्टिकल मिक्सचर किस आंदोलन से संबंधित है? फटाफट से बताएंगे आप लोग, कौन सा आंदोलन हो इसका राइट, राइट आंसर बताइए। ऑप्टिकल मिक्सचर की बात हो रही है, इसका राइट आंसर क्या होगा थर्ट, ट्वेंटी थ्री का बताइए। बहुत अच्छा, शाबाश, बिंदुवाद बिल्कुल सही दिया है, ऑप्शन सी हो जाएगा बिंदुवाद। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हम्म, ठीक है, तो यहां तक हो गया, आगे चलते हैं नेक्स्ट पर। दिया है प्रभाववादी चित्रों का मूल उद्देश्य क्या था, ये आपको बताना है 24 पे। जब 20 तारीख से क्लासें चलेंगी ना, तब आप लोग सच में बोलेंगे कि हाँ अब, अब आया मजा। बताइए तो ट्वेंटी फोर का क्या होने वाला है? डेमो अभी से दिखाने लगे हैं हम आपको। 24 का क्या होगा राइट आंसर बताइए जल्दी से फटाफट से। बी बिल्कुल सही दिया है, विषय पर क्षणिक दृष्टि के प्रभाव का चित्रण। ठीक है, आगे दिया है सिंगर्स एट द बार, ये खूब पूछा जाता है क्वेश्चन, और इसके बारे में क्या है बताइए जल्दी से, किसने बनाया है इस चित्र को बताइए, क्या होगा राइट आंसर? सभी लोग एक साथ बताएंगे, फटाफट से करेंगे आप लोग एक साथ आंसर। और देखिए क्लास को सभी तक शेयर करिएगा, क्योंकि 20 तारीख से जो क्लासें चलनी है ना उसमें संख्या आपकी बहुत ज्यादा होनी चाहिए। ठीक है, हाँ, ये नहीं कि हम यहाँ चिल्लाते ही रहें और संख्या कम रहे और फिर बाद में दिक्कत हम ही को हो, हमारा गला ही खराब हो जाए। ठीक है, चलिए तो आंसर की बात करेंगे। आप लोगों ने आंसर कर दिया है, ऑप्शन ए दे रहे हैं और बिल्कुल सही है, देगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है बैले नृत्यों का दिया है, बैले नृत्यों को चित्रित करने वाले प्रभाववादी कलाकार का नाम बताना है, बहुत पूछा जाता है इस क्वेश्चन को, बताइए क्या होगा, बताइए। अब बताइए 26, फटाफट से करेंगे आप लोग आंसर। बहुत छोटे अक्षर हैं। <laughs> हाँ, गले को कुछ नहीं होगा। चलिए ठीक है, आंसर की बात करेंगे, आपका आंसर होगा ऑप्शन डी देगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट पे आते हैं। दिया है उत्कृष्ट मूर्ति, रे ये क्या हो गया भाई, कौन सा क्वेश्चन था, 25 हो गया था, 26 को करवाना था, है ना।
कहाँ चला गया भाई, छब्बीस हो गया, सत्ताईसवें पे आना है। हाँ, दिया है उत्कृष्ट मूर्ति है तरुण नर्तकी, ये ब्रॉन्ज माध्यम में बनी हुई है, जो कि वर्तमान में मेट्रोपॉलिटन म्यूजियम मतलब न्यूयॉर्क में इसको रखा गया है सुरक्षित। इसके शिल्पी कौन है बताइए? तरुण नर्तकी की बात हो रही है ट्वेंटी सेवन पे, तो राइट आंसर क्या होगा आपका, ये आपको बताना है, फटाफट से बताएंगे आप लोग, जल्दी से बताइए क्या होने वाला है इसका राइट आंसर। हाँ, जल्दी से जल्दी से फटाफट से क्या होने वाला है इसका राइट आंसर। तो चलिए आंसर की बात कर लेते हैं और आंसर आ रहा है आप लोगों का, बिल्कुल सही आ रहा है आंसर, बिल्कुल option D, D D D बिल्कुल सही है, डी वालों देगा, बिल्कुल सही है। आगे दिया है फ्रांस के किस कलाकार ने नर्तकियों को अपने चित्रण की विषय वस्तु बनाया, ये भी बहुत पूछा जाता है क्वेश्चन, बताएंगे आप लोग क्या होने वाला है इसका राइट आंसर, फटाफट से करेंगे आप लोग। चलिए आंसर की बात करते हैं और आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, ये है देगा। ठीक है मैम, आज क्वेश्चंस छोटे दिख रहे हैं, काहे छोटे दिख रहे हैं भाई? देखो कितना बड़ा बड़ा लिखा हुआ है, इसमें भी आप लोगों को छोटा छोटा दिख रहा है, चश्मा लगवा लो हमारी तरह। चलो दिया है द मॉर्निंग बाथ, इसका चित्रकार कौन है बताइए जल्दी से, बताएंगे आप लोग फटाफट से, अभी अभी शायद हमने इसको बताया भी है, बताइए जल्दी से क्या होगा इसका राइट आंसर, फटाफट से बताइए। द मॉर्निंग बाथ 29, आंसर क्या होगा? देगा, बिल्कुल सही है, ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट पे आते हैं। दिया है जॉर्ज मूर का व्यक्ति चित्र किसका है बताइए, अभी अभी जस्ट बताया है, गलती नहीं होगी अब। क्या होगा राइट आंसर? जॉर्ज मूर का व्यक्ति चित्र बताइए। हम्म, तो क्या होगा इसका right answer? Thirty, option B, option B, हाँ बिल्कुल सही है, एडवर्ड माने आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो रहा है। आगे चलते हैं। दिया है तृण पर भोजन, इसके चित्रकार कौन है? माने, पूर्वे, मोने, सेजा। फटाफट से करेंगे थर्टी वन पे, बताइए क्या होगा राइट आंसर। हम्म, चलिए देखिए क्वेश्चन पूछा जाता है Spanish guitar player, Spanish guitar player, ये बहुत पूछा जाता है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? हाँ माने, बिल्कुल सही दिया है, इसी का ये भी चित्र है, इसको याद रखिएगा। ठीक है, तेल माध्यम में बना हुआ है, न्यूयॉर्क में इसको रखा गया है, ठीक है, याद रखना। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट पर दिया है किसने लंची, एक सेकेंड लीजिए अब देखिएगा, दिया है किसने लंचियन ऑन द ग्रास नामक पेंटिंग बनाई हुई है, ये आपको बताना है, क्या होगा राइट आंसर।
हम्म तो क्या होगा बताइए। साथ में एक और लिख लीजिए यहाँ पर, बहुत इंपॉर्टेंट, ओल्ड म्यूजिशियन पूछा जाता है। ओल्ड म्यूजिशियन जो चित्र है ये किसने बनाया है, तो जिसका ये आंसर होगा उन्हीं ने ये भी बनाया है। बत्तीस पे आ रहा है आंसर, क्या माने दे रहे हैं, और बिल्कुल सही है, माने ने ही इसको ओल्ड म्यूजिशियन बनाया है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है, कैनवास पे तेल माध्यम में, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। दिया है माने का चित्र है, ओलंपिया में स्त्री की लेटी हुई आकृति दिखाई गई है, इसमें किसको लेटा हुआ दिखाया गया है? राजकुमारी, वैश्या, चित्रकार की पत्नी, सामंती औरत। तैतीस नंबर पे आएंगे आप लोग, क्या होगा राइट आंसर? किसको दिखाया गया है? माने का चित्र ही है ओलंपिया, ठीक है, याद रखना है आपको। बताइए क्या होने वाला है आंसर? तो पहली बात तो माने ने बनाया है, ये याद रखना है। और किसको दिखाया गया है इसमें? वैश्या को दिखाया गया है, ठीक है। और माने का ही एक और चित्र है बांसुरी वाला, बहुत पूछा जाता है, दा, हाँ क्या है, बांसुरी वाला, ठीक है, याद रखना। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पूछा जा रहा है प्रभाववादी चित्रकार का मुख्य विषय क्या होता है? बताइए। तान, वस्तु, रंग, वातावरण और प्रकाश। क्या होगा आंसर थर्टी फोर पे बताइए। हम्म सभी लोग बताएंगे। अच्छा, ये किसी को पता है प्रभाववादी जो मतलब ये प्रभाववादी जो चित्रकार हमें मिलते हैं या फिर इस कला का जो मतलब शताब्दी है वो कौन सी शताब्दी में इसका विकास होता है? अठारहवीं, उन्नीसवीं, बीसवीं, इक्कीसवीं, कौन सी शताब्दी में इसका जन्म होता है? पता है किसी को प्रभाववाद की बात हो रही है? बताइए। दिखाई नहीं दे रहा है, क्यों नहीं दिख रहा भाई? हमें तो पूरा पूरा दिख रहा है। हाँ, आंसर आपका आ गया है, ये ऑप्शन डी होगा, लेकिन आपको बताना है कौन सी शताब्दी की कला है ये प्रभाववाद वाली, तो याद रखना है ये उन्नीसवीं शताब्दी की है, याद रखना, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाता है आपसे। आगे चलते हैं नेक्स्ट पर। दिया है एडवर्ड माने के द्वारा शुरू की गई शैली जिसमें छाया प्रकाश के स्थान पर रंगों का प्रयोग करके गोलाई एवं स्थूलत्व का एहसास कराया गया, उसे परंपरावादी समीक्षकों ने क्या कहा था? बताइए। थर्टी फाइव नंबर पे क्या होने वाला है आपका राइट आंसर? बताइए क्या होगा आंसर, सभी लोग बताएंगे। और ये बताइए, अच्छा ठीक है, पहले इसका आंसर बताइए। चलिए ठीक है, आंसर की बात करेंगे, आपका राइट आंसर प्रभाववाद हो जाएगा। और प्रभाववाद का जन्म कहाँ होता है? फ्रांस में होता है, याद रखना है आपको, ठीक है। हाँ चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और प्रभाववाद के अगर पूछ लेगा जनक कौन है, प्रभाववाद के जनक, तो याद रखना है मोने को माना जाता है प्रभाववाद का जनक, ठीक है।
चलिए आगे चलते हैं और पूछ लेगा प्रभाववाद का पहला चित्र कौन सा है, तो सूर्योदय का प्रभाव यहाँ का जो है पहला चित्र है। और सूर्योदय का प्रभाव चित्र बनाया किसने है? मोने ने बनाया है और यही प्रभाववाद के जनक है। ठीक है, चलें आगे। चलिए नेक्स्ट पे आता है तो पूछा जाता है किस कलाकार ने पेस्टल रंगों तथा गतिशील फोटोग्राफिक आकृतियों के द्वारा चित्र का निर्माण किया है? Monet, Van Gogh, Picasso, Edgar Degas. बताइए जल्दी से। थोड़ा सा क्वालिटी बढ़ाइए तो आपको बिल्कुल एकदम स्पष्ट दिखेगा। 36 नंबर पे आओ फटाफट से। आज हमने ब्लैक स्क्रीन कर दी है तो हमें लगता है आप लोगों की भी आंखें बिल्कुल ब्लैक बैक हो गई हैं, नहीं दिख रहा है आपको। हाँ, 36 पे आ रहा है आंसर ऑप्शन सभी लोग करेंगे। किस कलाकार ने पेस्टल रंगों तथा गतिशील फोटोग्राफिक आकृतियों, बताइए। हाँ, तो ऑप्शन डी वालों बिल्कुल सही हो, एडगर देगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो दिया है नव प्रभाववाद का संस्थापक कौन है, सभी को बताना है। George Seurat, Paul Signac, Cezanne, Renoir. बताइए जल्दी से। हाँ, सैंतीस नंबर पे आएंगे आप लोग, क्या होगा राइट आंसर? सभी लोग करेंगे एक साथ। तो क्या होने वाला है इसका राइट आंसर? सोरा, बिल्कुल सही दिया है, ऑप्शन ए हो जाएगा जॉर्ज सोरा। ठीक है, इनके बारे में जान लीजिए, बहुत पूछा जाता है ये कौन है जॉर्ज सोरा, ये बिंदुवादी कलाकार हैं, पहला आपको ये याद रखना है। और इन्होंने एक बहुत फेमस चित्र बनाया है जिसका नाम है सर्कस। किसने बनाया है? जॉर्ज सोरा ने बनाया है। और इन्होंने इन्हीं को मतलब बिंदुवादी कलाकार कहते हैं। ठीक है, और बिंदु चित्रण पद्धति जो स्टार्ट की है ना वो इन्हीं ने की है। किसने? जॉर्ज सोरा ने। शुरू से बताते हैं, फिर से सुनिए। हमने इनके बारे में क्या बताया? बिंदुवादी कलाकार हैं, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट बताया इन्होंने सर्कस चित्र बनाया है। ठीक है, तीसरा पॉइंट बिंदु चित्रण पद्धति जो स्टार्ट की है वो इन्हीं ने की है। किसने? जॉर्ज सोरा ने। ठीक है, चौथा चौथा क्वेश्चन लिखिए, ला ग्रांडे जैते द्वीप पर एक रविवासरी अपराह्न जो रचना है ना इन्हीं की है और बहुत ज्यादा पूछी जाती है, इसको याद रख लेना। ठीक है, बहुत ज्यादा। और सोरा को ही ना एक कलाकार हैं गॉगिन, इन्होंने हरा रसायन शास्त्री कहा है। क्या कहा है? बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, कहीं नहीं मिलेंगे आपको। हरा रसायन शास्त्री ये किसने कहा है इनको? गॉगिन ने कहा है, ये आपको याद रखना है, बहुत पूछा जाता है ये क्वेश्चन। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो चलिए इसको और बता दें थोड़ा सा जॉर्ज सोरा के बारे में। स्नान स्थल इसका बहुत फेमस चित्र है और मतलब जॉर्ज सोरा का पहला चित्र है और बहुत फेमस चित्र है। चित्र का नाम क्या है? स्नान स्थल है, अठारह सौ चौरासी में बनाते हैं। ठीक है, और इन्हीं को हम नव प्रभाववाद का जनक बोलते हैं। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। दिया है नव प्रभाववाद का प्रथम चित्र स्नान स्थल किसने बनाया है? लीजिए वही क्वेश्चन आपको पूछ लिया। हाँ बताइए क्या होगा राइट आंसर, अब बता दीजिए जल्दी से।
बिल्कुल, तो अड़तीस का आंसर आ गया है, बिल्कुल ऑप्शन ए हो जाएगा, जॉर्ज सोरा आपका हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है प्रख्यात चित्र सर्कस के चित्रकार कौन है? लीजिए वही क्वेश्चन आपके रिपीट हो गए, फटाफट से करेंगे आप लोग आंसर, बताइए। हम्म चलिए आंसर आ गया है बिल्कुल उनतालीस का भी, कहाँ गया ये, जॉर्ज सोरा आपका हो जाएगा। ठीक है, अच्छा किसी को पता है नव प्रभाववाद जो ये शब्द है, ये इसका प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? नव प्रभाववाद ये शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? आपको याद रखना है, एक कला समीक्षक हैं, फ्रांस के थे, उसका नाम था फेलिक्स फैनियो। क्या नाम था? फेलिक्स, फेलिक्स फैनियो, इसने सबसे पहले इसका प्रयोग किया था। ठीक है, इसको यहाँ कर दें, ठीक है, याद रखना है। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट पर दिया है बिंदुवाद का कलाकार कौन था? बताओ जल्दी से, फिर वही क्वेश्चन पूछ लिया आपसे। बिंदुवाद का कलाकार कौन है? जल्दी जल्दी आंसर करेंगे, ये सब पढ़ चुके हैं हम। क्या होगा राइट आंसर? बिल्कुल ऑप्शन बी वालों सोरा आपका जो दे रहे हैं वो बिल्कुल सही होगा। ठीक है, हाँ दिनकर कौशिक का भी अभी आगे पढ़ाएंगे सब कुछ, ठीक है, जब डिटेल पढ़ाएंगे ना तो आपको सब समझ में आएगा। दिया है बिंदु चित्रण पद्धति आरंभ किसने की है? अभी अभी पढ़ाया है, फटाफट से छाप दो जल्दी से, क्या होगा राइट आंसर? इकतालीस पे आइए। हम्म, तो किसने की है? जॉर्ज सोरा, आपका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं आगे। दिया है उस उत्तर प्रभाववादी चित्रकार का नाम बताइए जिसने ताहिती में चित्रण कार्य किया है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आपको बताना है राइट आंसर क्या होने वाला है, बताइए जल्दी से। ताहिती में चित्रण कार्य किसने किया है ये आपसे पूछा गया है और आंसर भी बहुत अच्छे से आ रहा है, 42 का ऑप्शन डी दिया जा रहा है और बिल्कुल करेक्ट आंसर है, बिल्कुल सही है, पॉल गॉगिन। इन्हीं ने इस, इन्हीं ने जॉर्ज सोरा को क्या कहा था? हरा रसायन शास्त्री कहा था। ठीक है, चलिए चित्र है तीन ताहितीवासी चित्रकार के चित्रकार कौन है? लो फिर से पूछा जा रहा है, क्या होने वाला है आंसर 43 का राइट आंसर बताइए जल्दी से। बिल्कुल ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, पॉल गॉगिन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे दिया है किस कलाकार ने ताहितियान पेंट किया है, बताइए जल्दी से, क्या होगा राइट आंसर 44 का? वही पूछ रहा है और बहुत ज्यादा पूछा जाता है यही चीज घूम घूम के। हाँ, तो राइट आंसर क्या होने वाला है आपका? 44 बिल्कुल सही है, आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, पॉल गॉगिन। ठीक है, लीजिए, कितने बार पूछेगा भाई। चलो पूछा है ताहिती द्वीप किस कलाकार का प्रेरणा स्रोत है, बताइए। वही क्वेश्चन है, बस घुमा रहा है। आंसर हो जाएगा गॉगन। ठीक है, चलो इसके आगे बढ़ते हैं सीधा। लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैटरनिटी चित्र किसने तैयार किया था, बताइए। मैटरनिटी चित्र किसने तैयार किया था, ये आपसे पूछा जा रहा है। वॉन गॉग, पाल गॉगिन, रूसो, बताइए क्या होगा राइट आंसर, किसने किया था मैटरनिटी चित्र, बताइए। हाँ, तो राइट आंसर क्या होगा, यही होगा पाल गॉगिन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। सूरजमुखी के फूल या कह दे सनफ्लावर किसकी कृति है, फटाफट से छाप दीजिए, सब पढ़ा दिया है। बताओ जल्दी से, 47 पे आएंगे आप लोग, दौड़ लगा के एकदम। क्या होने वाला है राइट आंसर, फटाफट से करेंगे आप लोग। तो 70 बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, वॉन गॉग राइट आंसर आ गया है। आगे चलते हैं। दिया है कौन उत्तर प्रभाववादी चित्रकार नहीं है, बहुत पूछा जाता है उत्तर प्रभाववादी चित्रकार कौन सा नहीं है, ये आपसे पूछा है 48 नंबर पे। बताइए जल्दी से, हम्म, बताइए फटाफट से क्या होगा राइट आंसर इसका, जल्दी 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 दौड़ लगा के एकदम स्पीड में। 48 का आंसर आ रहा है, नहीं आ रहा अभी भी। 48 का आ गया है ममता भारती, वेरी गुड, शाबाश, ऑप्शन ए मातिस हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दौड़ लगा के फटाफट से। दिया है किस चित्रकार ने अपना कान काटकर अपनी, अपनी उसको दे दिया था, सोना बाबू को, बताओ जल्दी से किसने दे दिया था 49 पे, बताओ जल्दी से बताओ। हम्म, बिल्कुल <laughs> ऑप्शन ए वॉन गॉग ने दे दिया था। आगे वॉन गॉग का पूरा नाम क्या है, छाप दो जल्दी से, छापो जल्दी से, वॉन गॉग का पूरा नाम क्या है। हम्म, डॉक्टर गैचेट का चित्र किसने बनाया है, इन्हीं ने बनाया है। कहाँ गए भाई, ये है ऑप्शन ए पे लिखा है विंसेंट वॉन गॉग। ठीक है, इन्हीं ने डॉक्टर गैचेट का चित्र बनाया है। और, और क्या है, और क्या बताया था हमने, द पोटैटो ईटर भी याद रखना है। ठीक है, और तारों भरी रात भी इन्हीं ने बनाया था, है ना। और द नाइट कैफे बोल दे तो भी इन्हीं ने बनाया है, लस्ट फॉर लाइफ ये भी, और सूर्यमुखी का फूल, ये सब। ठीक है, चलो आगे डॉक्टर गैचेट, लो फिर से पूछ लिया गया आपसे, अ, 51 पे आएंगे आप लोग जल्दी से, बताओ जल्दी से, अभी अभी पढ़ा है, यही है अपने महाशय। ठीक है, आगे दिया है द स्टारी स्टोरी नाइट, बताइए क्या होगा, 52 नंबर पे आएंगे आप लोग, क्या होगा बावन नंबर पे? हम्म चलिए आंसर की बात करते हैं। आलू भक्षी। <laughs> हाँ आलू भक्षी सही है, ऑप्शन डी हो जाएगा वॉन गॉग। ठीक है, चलो आगे दिया है उपन्यास लस्ट फॉर लाइफ किसका चित्र है? बताइए किसकी कहानी है, किसके कलाकार के जीवन की कहानी है, ये बताना है आपको। 53 लस्ट फॉर लाइफ, जीवन के लिए वासना, हिंदी में बोलते हैं इसको। ठीक है, किसके ऊपर लिखी गई है, उपन्यास है ये, तो याद रखना है किसके लिए, वॉन गॉग के ऊपर लिखी गई है। ठीक है, याद रखना है 1885 में लिखी जाती है, ठीक है, और लिखी किसने है ये पता है किसी को? लिखी किसने है? बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना, इरविंग स्टोन ने लिखी है, पत्थर ने, इरविंग स्टोन ने लिखी है। ठीक है, याद रखना आप लोग। चलो आगे चलते हैं, नीचे दिया गया है, बताइए चौवन नंबर, नीचे दिए गए समूहों में से एक का चयन कीजिए जिसे उत्तर प्रभाववादी रचनाओं के लिए उत्तरदायी कहा जाता है। क्या होगा 54 का राइट आंसर? उत्तर प्रभाववादी रचनाओं मतलब उत्तर प्रभाववादी के पूछने हैं कौन कौन है, बताइए। तो पचपन चौवन नंबर पे आइए। हाँ बिल्कुल ऑप्शन बी दे दिया है, very good. Cezanne, Van Gogh, Paul Gauguin, इन्हीं को पढ़ते चले आ रहे हैं अभी तक हम लोग, है ना। चलो आगे दिया है, लो आगे आपका कीट भच्छी, कीट भच्छी, आलू भच्छी, जो भी है, पोटैटो भच्छी, बताओ जल्दी से पचपन नंबर पे क्या होगा? तो वही है अपने आलू भच्छी, पोटैटो ईटर, डॉक्टर गैचेट वाले, जिनका नाम पूरा है विंसेंट वॉन गॉग, है ना, वही है ना, ये है अपने ऑप्शन सी में बैठे हैं बापू। ठीक है, आगे 56 पे आते हैं, दिया है पाल सेजा किस कला आंदोलन के अंतर्गत आते हैं, बताओ जल्दी से क्या होगा। पाल सेजा की बात हो रही है, छाप दीजिए जल्दी से, पाल सेजा की बात हुई है यहाँ पे। और ये कौन है? उत्तर प्रभाववाद के जनक कहे जाते हैं। कौन? पॉल सेजा, है ना, किसके? उत्तर प्रभाववाद के जनक। तो संबंध किससे होगा? उत्तर प्रभाववाद से ही हो जाएगा। ठीक है, और एक बहुत पूछा जाता है, इनका कोटेशन है सेजा का, एक कोटेशन बहुत पूछा जाता है, याद रखना, कलर इज पर्सपेक्टिव, आपने पढ़ा होगा, बहुत पूछा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, लिख देते हैं, कलर इज पर्सपेक्टिव। और इसका अगर हिंदी में बोले तो रंग परिप्रेक्ष्य है, इसको हिंदी में बोलते हैं रंग परिप्रेक्ष्य है। और ये कोटेशन किसका है? सेजा का है। ठीक है, और आधुनिक कला के प्रणेता भी यही है। ठीक है, उत्तर प्रभाववाद के प्रणेता बोल दे तो भी यही है। ठीक है, और अच्छा पता है किसी को सेजा की प्रेरणा से किसका जन्म होता है? बताइए जल्दी से, किसी को पता है सेजा की प्रेरणा से किसका जन्म होता है? तो याद रखना है घनवाद का जन्म होता है। ठीक है, चलो आगे दिया है ताश के खिलाड़ी चित्र किसने चित्रित किया है, बताएंगे आप लोग 57 पे।
चलिए, जिसका नेट नहीं चल रहा है ना चलने दीजिए, बाद में पढ़ लेना, ठीक है। बताओ 57 का राइट आंसर क्या होगा? याद रखना है, ऑप्शन ए हो जाएगा सेजा, ठीक है। आगे, आधुनिक कला का पिता किसको कहते हैं? बताइए जल्दी से, अभी अभी पढ़ा है जस्ट। आधुनिक कला का पिता किसको कहते हैं? अंठावन नंबर पे। हम्म, तो सेजा बिल्कुल सही दिया है, वेरी गुड, शाबाश। नेक्स्ट पे आते हैं, दिया है स्नानार्थी युवतियों का चित्रकार कौन है? अभी अभी जस्ट ऊपर पढ़ के आए हैं, गलती नहीं होगी उम्मीद है। बताइए, स्नानार्थी युवतियां, बताइए, या कह दे स्नानमग्न युवतियां, ताश के खिलाड़ी, तो क्या होगा राइट आंसर? सेजा, बिल्कुल सही है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पर दिया है स्नानार्थी किसका चित्र है? फटाफट से बताओ, ये सब पढ़ चुके हैं हम लोग। आंसर हो जाएगा सेजा, ठीक है, याद रखना है। आगे बढ़ जाते हैं, दिया है उत्तर प्रभाववादियों में सबसे पहला चित्रकार कौन था? बताइए, प्रथम चित्रकार आपसे पूछा गया है, क्या हो जाएगा राइट आंसर? 61, बताइए, उत्तर प्रभाववादी में पहला चित्रकार कौन था? तो जिसने स्थापना की होगी, जो जनक होगा वही होगा ना, तो राइट आंसर पॉल सेजा हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं आगे, हाँ ए होगा, बिल्कुल सही है। पूछा गया है उत्तर प्रभाववादी कलाकार कौन सा नहीं है, बताइए। देखिए इसमें ना मेन आपके सेजा, वॉन गॉग, गोंग यही मिलते हैं मेन मेन, मतलब जॉर्ज सोरा भी मिल जाएंगे। तो इस तरह से आपको याद रखना है। और 62 का आंसर जो हो जाएगा ना, ये बोन्ना पुन्ना ये जो लिखा है ना, ये हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, दिया है bathers in front of a tent, बहुत पूछा जाने वाला चित्र है ये, तेल माध्यम में बना है, ये किससे संबंधित है ये आपसे पूछा जा रहा है 63 नंबर पे, बताइए। तो याद रखना है, आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, ये है पॉल सेजा, ठीक है। आगे चलते हैं, दिया है अमूर्त आ, आ, दिया है अमूर्त प्रभाववादी कलाकार का नाम क्या है, बताएंगे आप लोग 64 पे। तो आंसर क्या होगा, सभी लोग करेंगे एक साथ आंसर फिफ्टी, सिक्सटी फोर पे। कहाँ गए भाई साहब, इसीलिए नहीं मन करता पढ़ाने का डिटेल में। चलो हम सीधे क्वेश्चन ही करवाया करेंगे। हाँ, 64 का क्या होगा आंसर हो जाएगा पॉल कैंडेंस्की। चलो बढ़ते हैं आगे। दिया है जॉर्ज सोरा ने कौन सी टेक्निक का आविष्कार किया है? अति यथार्थवाद, रीतिवाद, बिंदुवाद, भाववाद। बताओ फिर सिक्सटी फाइव जॉर्ज सोरा तो पढ़ चुके हैं, बिंदुवाद हो जाएगा। आगे दिया है प्रसिद्ध चित्रकारी ब्लू डांसर्स बनाई है किसने? Picasso, Kandinsky, Matisse, Edgar Degas. Sixty six, हाँ बताइए फटाफट से क्या होगा, ब्लू डांसर्स किसने बनाई है? तो राइट आंसर क्या होगा?
सिक्सटी सिक्स पे आओ जल्दी से, दौड़ लगा के एकदम स्पीड में। सिक्सटी सिक्स सभी लोग करेंगे एक साथ, धीमा बहुत चलते हैं आप लोग। सिक्सटी सिक्स का आंसर क्या दे रहे हैं? ऑप्शन हम्म बिल्कुल, तो आंसर हो जाएगा एडगर देगा आपका डी हो जाएगा। ठीक है, चलो दिया है जॉर्ज, अरे भाई लीजिए बताइए, जॉर्ज सुरेट की चित्रकला की शैली व जॉर्ज सोरा है ये, ठीक है, सुरेट नहीं है, जॉर्ज सोरा है वो लिखा है। बताइए इसकी शैली कौन सी है? सिक्सटी सेवन पे आएंगे आप लोग, तो याद रखना पॉइंटलिज्म हो जाएगा। ठीक है, जॉर्ज सोरा वही बिंदुवादी। ठीक है, दिया है पीला मसीहा कलाकारी किसकी है, बताएंगे आप लोग, पीला मसीहा पूछा है आपसे, और आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए पॉल गॉगिन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। दिया है गेट्स ऑफ हेल, इसका मूर्तिकार कौन था, क्या होगा? सिक्सटी नाइन का राइट आंसर क्या होगा? तो याद रखना अगस्त रॉडिन हो जाएगा। आगे एडगर देगा द्वारा वुमेन ड्राइंग हरसेल्फ कृति में किस टेक्निक का यूज हुआ है? सेवेंटी नंबर का राइट आंसर होने वाला है क्या? तो याद रखना है हैचिंग का यूज इसमें हुआ है। ठीक है, चलते हैं आगे नेक्स्ट पर। दिया है पॉल सेजा का विख्यात तेल चित्र है द लार्ज बाथ बाथर्स, ये कहाँ सुरक्षित है? बताइए। सेवेंटी वन का राइट आंसर आपको बताना है, क्या होगा? हाँ, तो याद रखना है आंसर हो जाएगा option C the museum of modern art New York में इसको रखा गया है। आगे चलते हैं, दिया है उत्तर प्रभाववादी फ्रेंच कलाकार एमिल बर्नार्ड, इसकी प्रसिद्ध ऑयल पेंटिंग है बक व्हीट हार्वेस्टर्स अठारह सौ अट्ठासी की है, ये कहाँ संग्रहित है? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, ये स्विट्जरलैंड में इसको संग्रहित किया गया है। आगे दिया है लॉरेंस संग्रहालय में संग्रहित है लक्राउ, ये चित्र किसका है बताइए, क्या होगा सेवेंटी थ्री का? तो याद रखना है वॉन गॉग आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। पूछा गया है इसमें कौन प्रभाववादी चित्रकार नहीं है, भाई बताओ जल्दी से। सेवेंटी फोर आज का लास्ट क्वेश्चन, आज का लास्ट क्वेश्चन, इसका राइट आंसर हो जाएगा मिले, आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, चलिए तो यहीं से आपकी क्लास एंड होती है। ये सब तो हो गया है ना मैम जी, क्या हो गया है भाई? हाँ, सारे क्वेश्चंस करवा दिए आज हमने। ठीक है, चलिए तो फिर <laughs> हाँ, आ, हमसे मिल लो आके, ठीक है, चौहत्तर में। <laughs> ठीक है, तो ये वाला जो चैप्टर था आपका कंप्लीट, कोई अच्छे से क्वेश्चंस अब फिर कल लेकर आएंगे। ठीक है, उम्मीद है क्लास पसंद आई होगी और जल्दी से दिल भेज दो अगर क्लास पसंद आई है। मैम जी अब धोखा मत दीजिए। हमने कब धोखा दिया भाई आपको? अच्छा चलो पांच क्वेश्चन पूछ लें क्या आपसे? व्हाइट कलर कर दी, कर दीजिए ना मैम। ठीक है, कल से व्हाइट ही रहेगा, ठीक है। हमको लगा कि आंखें दर्द होने लगेंगी, लेकिन आप लोग कह रहे हैं तो व्हाइट ही कर देंगे, ठीक है। मैम जी डिटेल भी करवाओ आप ऐसे ही, ठीक है। चलो मैम जी कल के आंसर तो बताते जाओ, हमें आंसर <laughs> हमें क्वेश्चन ही नहीं है पता कल के, हम आंसर कैसे बताएंगे? आप लोगों ने आंसर किए ही नहीं है कमेंट बॉक्स पे, अगर करते तो उसी में पता चल जाता कि क्या क्या था, ठीक है। चलो पांच क्वेश्चन आज फिर आपको होमवर्क देते हैं, ठीक है। पांच क्वेश्चन आज फिर आपको होमवर्क देंगे। अब हम एक काम करेंगे, डेली आपको पांच क्वेश्चन होमवर्क के देंगे, ठीक है। और उसका आंसर आप लोगों को ढूंढ ढांड के कहीं से भी नीचे कमेंट बॉक्स पे करना है, ठीक है। चलिए तो पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। पहला क्वेश्चन, चलिए पांच लिख देते हैं, पहले नंबर डाल दें फिर बताते हैं आपको, ठीक है। चलिए पांच क्वेश्चन है। चलिए पहला क्वेश्चन आपको बताना है कि गोल गुंबद का निर्माण किसने करवाया था, ये बताइए पहले, ठीक है। गोल गुंबद, गोल गुंबद का निर्माण, अच्छा हाँ ठीक है, आप लोग क्वेश्चन बता दीजिए, हम अभी बताते हैं आंसर, ठीक है। पहले इसको कर लीजिए। पहला है गोल गुंबद का निर्माण किसने करवाया था, ये आपको बताना है। फिर आपको बताना है, फिर आपको बताना है नौरसपुर, नौरसपुर नगर की स्थापना किसने की थी, ठीक है, ये बताना है। और फिर आपको बताना है किताब नौरस, नहीं किताब नौरस नहीं, फिर दूसरा बताइए आप लोग, अ, अ, दूसरा बताइए कि नेक्स्ट क्वेश्चन बताना है फिर आपको, क्या पूछें, चलिए बताइए आप लोग कि जो राजपूत शैली है वो किस किस से मिलकर बनी है, ये आपको बताना है, ठीक है। राजपूत शैली किस किस से मिलकर बनी है ये आपको बताना है, ठीक है। फिर आपको बताना है कि गगनेंद्र नाथ के जो पिता थे वो कौन थे, गगनेंद्र नाथ के पिता का नाम बताना है। फिर आपको बताना है कि व्यंग्य चित्रों के जनक किसको कहते हैं, व्यंग, व्यंग्य चित्रों के जनक। लीजिए अब बताना है आपको, ये पांच क्वेश्चंस के आंसर बताना है, ठीक है। चलिए तो अब यहां तक हो गया। कल हमने जो क्वेश्चन पूछे थे ना उनके आंसर सुन लीजिए, ठीक है। आप लोगों ने जो कमेंट बॉक्स में किए हैं उनके हम आंसर बता देते हैं। चलिए देखिए आठ तो बजने वाले हैं भाई, एक सेकेंड।
चलिए तो ये पांच क्वेश्चन हो गए, मेट दें अब इसको, बताइए जल्दी से। आपने क्वेश्चन पूछे थे, कहाँ है? हम्म, सोहराई अपन, हाँ ठीक है, देखो ये क्वेश्चन हो गए, मेट देते हैं अब इसको हम, ठीक है। चलिए तो अब हमने कल जो क्वेश्चन पूछा था, पहले नंबर पे हमने पूछा था अल्पना कहाँ की लोक कला है, तो अल्पना जो है ना ये पश्चिम बंगाल की लोक कला है। कहाँ की है ये? पश्चिम बंगाल की है, याद रखना है, ठीक है। दूसरा हमने आपसे पूछा था कि रंगोली कहाँ की है, रंगोली कहाँ की है, तो ये महाराष्ट्र की है। कहाँ की? महाराष्ट्र की। तीसरा क्वेश्चन पूछा था ऐपण कहाँ की है, ऐपण की। तीन क्वेश्चन हो गए। चलिए चौथा लिखिए। चौथा हमने क्या पूछा था आपसे? चौथा कहाँ क्या पूछा था हमने? वर्ली पूछ लिया होगा, तो वर्ली याद रखना है, वर्ली आपकी महाराष्ट्र की है, ठीक है। और क्या पूछा था हमने? मांडना पूछ लिया होगा पांचवा, है ना। इन यही है आपकी पांच छह जितनी भी हैं। मांडना जो है तो ये राजस्थान का है, याद रखना है, ठीक है। और इसके अलावा क्या पूछा था हमने? गोदना अगर पूछा हो तो गोदना याद रखना है आपको, गोदना एमपी का है, मध्य प्रदेश का। और एक और आपने बोला कि सोहराई पूछा था हमने शायद, है ना, सातवें नंबर पे लिख लीजिए सोहराई। इनमें से जो भी पूछा हो आप लोग समझ जाना, ठीक है। सोहराई अगर पूछा हो तो याद रखना है ये झारखंड की है, ठीक है। और कलमकारी भी लिख लीजिए, यही अब सब हो रही हैं तो इनको भी करवा देते हैं, ठीक है। कलमकारी अगर पूछ ले तो कलमकारी कहाँ की है? ये आंध्र प्रदेश की है, है ना, आंध्र प्रदेश की है। और इसमें क्या होता है, एक मतलब हाथ से बनाया जाता है सूती कपड़े में रंगीन करके छापा किया जाता है। और बस यही है जितनी हम आपने हमने पूछी होंगी तो बस बता दिया। और पूछी थी क्या, मधुबनी लिख लीजिए, मधुबनी आपको पता होना चाहिए, मधुबनी कहाँ की है, बिहार की है, ठीक है। और एक दो ठो है शायद, एक चौक पूर्णा है अपने यूपी की तो भूल ही गए हम, चौक चौक पूर्णा या कह दे कोहबर, ये कहाँ की है, तो अपने यूपी की है, याद रखना। या फिर मिथिला पेंटिंग पूछ ले तो वो भी मधुबनी की ही है, याद रखना है, ठीक है। या कह दे सांझी, सांझी लोक कला पूछ ले तो आपके यूपी की है, मथुरा की, ये भी याद रखना है, ठीक है। वर्ली हमने बताई दी आपको, महाराष्ट्र की है। बस यही पूछी होंगी आपसे, यही आठ नौ है मेन मेन, ठीक है। हम्म, चलिए तो फिर अब ऑफ करते हैं क्लास को, ठीक है। अभी रात में आठ बजे जो क्लास नहीं हो रही थी ना दो तीन दिन से, अब वो आज क्लास होगी, ठीक है। चलिए फिर ऑफ करते हैं। अच्छा अच्छा सुनिए सुनिए सुनिए, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, जाना नहीं है। अच्छा हमें ये बताइए, जैसे हमने ये अभी क्वेश्चन पूछे आपके दस पंद्रह, ऐसे ही हम डेली सुबह सुबह सात बजे, सात बजे तो वो क्लास हम रिवीजन वाली चलवा रहे हैं, सुबह नौ बजे, सुबह नौ बजे नहीं, सुबह सुबह नौ बजे या, या फिर रात में कर लीजिए। रात में ग्यारह बजे का सिस्टम बना दे, ठीक है। रात में ग्यारह बजे हम एक वीडियो बना दिया करेंगे डेली पाँच मिनट की, उसमें हम डेली आपसे दस क्वेश्चन पूछा करेंगे, ऐसे ही लिखित, ठीक है, ऐसे ही, ऐसे ही लिखित पांच या दस क्वेश्चन आपके पूछा करेंगे डेली, तो आपके ना ऐसे ऐसे ना धीरे धीरे आपके कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। हाँ, ग्यारह बजे रात को सब लोग फुर्सत रहते हैं उतने टाइम, हाथ में मोबाइल रहता है, ठीक है, तो आप लोग बढ़िया कर लेंगे। चलिए अब ऑफ करते हैं, अभी हमें फिर बोलना पड़ेगा लगातार, ठीक है, चलिए।